नमस्कार, मैं वर्तिका राय और आप देख रहे हैं News4Nation. आए दिन Bihar में क्राइम के मामले बढ़ते ही जा रहे हैं। इसको देखते हुए Bihar सरकार ने निर्णय लिया है कि Bihar के किन किन जिलों में साइबर थाने खोले जाएंगे। चलिए हम आपको बताते हैं विस्तार से, आप इस खबर के अंत तक जरूर बने रहें। Bihar में साइबर फ्रॉड से जुड़े मामलों पर रोक लगाने के लिए सरकार द्वारा अहम फैसला लिया गया है। राज्य के हर जिले में एक यानी कुल चौवालीस साइबर थाने खोले जाने का फैसला लिया गया है। इन थानों के बेहतर संचालन के लिए चौवालीस DSP समेत 660 पदों पर नियुक्ति होगी। मुख्य सचिव आमिर सुबहानी की अध्यक्षता में प्रशासी पदवर्ग समिति की बैठक में इस फैसले को मंजूरी दे दी गई है। फैसले के मुताबिक एक थाने में कुल पंद्रह पद यानी एक DSP, चार पुलिस निरीक्षक, तीन पुलिस अवर निरीक्षक, एक प्रोग्रामर, दो सिपाही, तीन डाटा सहायक और एक संचालक सिपाही के पद तय किए गए हैं। राज्य में अभी साइबर थानों की व्यवस्था नहीं की गई है। इसकी अपराध इकाई के अधीन सभी जिलों में चौहत्तर साइबर क्राइम एवं सोशल मीडिया यूनिट की स्थापना की गई है। बता दें कि जिलों में तीन से चार, वहीं छोटे जिलों में एक या दो सीसीएसएमयू कार्यरत हैं। सूत्रों की माने तो इन्हें ही साइबर थानों के रूप में बदला जाएगा। स्टेट क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के अनुसार 2018 में Bihar में साइबर फ्रॉड के महज 375 केस दर्ज हुए थे और अब Bihar के हर जिले में साइबर फ्रॉड के केस दर्ज हो रहे हैं। साल 2021 में साइबर फ्रॉड के 1413 केस दर्ज हुए हैं। तीन साल के आंकड़ों को देखें तो Bihar में साइबर क्राइम की घटनाओं में 300 फीसदी की वृद्धि हुई है। अकेले जनवरी में मई 2022 तक पाँच महीने में ही Bihar में 8003 केस सामने आए हैं। इसमें अकेले patna में ही साइबर क्राइम के 1632 केस थी। बीते 17 अप्रैल को प्रशासी पदवर्ग समिति की बैठक हुई थी, जिसकी कार्यवाही में इस फैसले की जानकारी दी गई है। राज्य में साइबर क्राइम और सोशल मीडिया यूनिट की चौहत्तर में से चौवालीस को ही साइबर पुलिस के रूप में बदला जाएगा। तो Bihar में चौवालीस साइबर थाने खोले जाएंगे और 600 पदों पर नियुक्ति की जाएगी। Bihar सरकार के द्वारा यह अहम फैसला लिया गया है साइबर क्राइम को लेकर। आपका क्या कहना है कमेंट करके हमें जरूर बताएं। अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दें और हमारे चैनल के साथ बने रहें News4Nation। धन्यवाद।